हाय गाइज, आज के इस ट्यूटोरियल में हम लोग बात करेंगे JavaScript की। JavaScript को सीखने से पहले यानी कि JavaScript को स्टार्ट करने से पहले आपको कुछ बेसिक लैंग्वेज का नॉलेज होना ज़रूरी है, जैसे HTML, CSS। इन दो लैंग्वेज का बेसिक नॉलेज आपके पास होना चाहिए, ओनली then आप JavaScript में जंप करें। अदरवाइज पहले इन लैंग्वेज को सीख लें, उसके बाद आप JavaScript को सीखें, ठीक है। तो इन दोनों, ये दोनों अगर आप नहीं जानते हैं तो मेरा जो चैनल है वहाँ आपको इसका playlist मिल जाएगा H T M L and H T M L five के नाम से, C S S and C S S three के नाम से। तो वहाँ जाकर आप इसको पढ़ सकते हैं डिटेल में, देन आप JavaScript पढ़ेंगे, ठीक है। या फिर आप तीनों को साथ में लेकर भी चल सकते हैं, बट पहले मैं ये कहूँगा कि पहले इन दोनों को कैप्चर कर लीजिए, ओनली then JavaScript के बारे में आप सोचिए, ठीक है। So what is JavaScript? JavaScript is the programming language of H T M L and the web, या फिर वेब पेज भी हम लोग कह सकते हैं। It makes web page dynamic. It is an interpreted programming language with object oriented capabilities. Okay, इसे क्लाइंट साइड लैंग्वेज भी कहा जाता है, ठीक है। एक्चुअली ये क्लाइंट साइड लैंग्वेज ही है, लेकिन अभी इसको कुछ लोग सर्वर साइड लैंग्वेज भी कहते हैं। अब क्लाइंट साइड लैंग्वेज क्या होता है, सर्वर साइड लैंग्वेज क्या होता है, ये तो हम लोग यहाँ डिस्कस नहीं करेंगे, लेकिन इतना जान लीजिए कि क्लाइंट साइड का मतलब ये होता है जो क्लाइंट यानी कि यूज़र के पास जाकर रन होता है, और सर्वर साइड का मतलब ये होता है कि जो सर्वर में रन होता है। JavaScript के का हिस्ट्री जान लेते हैं। वैसे मैं आपको कहूँ कि अगर आपको डिटेल में जानना है हिस्ट्री तो विकीपीडिया से बेटर आपको कोई भी हिस्ट्री नहीं बता सकता है, ठीक है। हिस्ट्री के बारे में जानना चाहे किसी भी चीज़ का हिस्ट्री हो तो आप विकीपीडिया को प्रीफर कीजिए, ठीक है। फिर भी हम लोग यहाँ शॉर्ट में जान लेते हैं। JavaScript 1995 में आया था NetScape के द्वारा, और यहाँ जी के नाम आपको दिखाई दे रहा है, इन्होंने इसका, इसको डेवलप किया था, ठीक है। इसका सबसे पहले नाम रखा गया Mocha, या फिर जो भी लोग ये लोग प्रोनाउंसिएट करते थे अपने लैंग्वेज में, फिलहाल इंडियन, इंडियन लैंग्वेज में हम लोग इसको Mocha पढ़ सकते हैं Hindi में, ओके। उसके बाद इसका नाम चेंज करके LiveScript कर दिया गया।
Then JavaScript, और फिर इसको ECMAScript कहा जाने लगा, ठीक है। लेकिन अभी भी इसको लोग JavaScript ही कहते हैं। ECMAScript का बहुत सारा वर्सन आया हुआ है, मे बी थ्री फाइव इस तरह करके कुछ वर्सन है, फाइव वर्सन है, दो हज़ार नौ में शायद आया हुआ है। तो बट उस वर्सन पर हम लोग देखिए, मैंने कहा कि आपको हिस्ट्री के बारे में अच्छे जानकारी लेनी है तो आप विकीपीडिया को प्रीफर कीजिएगा, ठीक है। फिलहाल हम लोग इसको अभी क्या कहते हैं, अभी JavaScript कहते हैं हम लोग सभी जितने भी हम लोग हैं, इवन मोजिला जो है वो भी जिसको JavaScript ही कहता है, ठीक है। ओके, नाउ ये काम कैसे करता है वह देख लेते हैं। जैसे कि यूज़र, ये मान लीजिए कि ये ब्राउज़र है यूज़र के पास, यूज़र ने अपना ब्राउज़र ओपन किया हुआ है, सर्वर में ये हमारा सर्वर है, सर्वर में क्या है H T M L, C S S, JavaScript का कोड है, ठीक है। यूज़र रिक्वेस्ट कर रहा है यहाँ W W dot Geeky Shows dot com के लिए सर्वर को रिक्वेस्ट भेजा उसने कि मुझे ये site W W dot Geeky Shows dot com open करना। तो यहाँ क्या होता है कि ये जो यूज़र ने रिक्वेस्ट किया है सर्वर को, तो सर्वर इसको रिस्पॉन्स करेगा, सर्वर इसको सॉरी सर्वर इसको रिस्पॉन्स कर रहा है और यहाँ से सर्वर से सेंड कर दिया जाता है HTML और CSS और JavaScript का कोड, और यूज़र के ब्राउज़र में ये जो कोड्स हैं वो एग्जीक्यूट होते हैं, ठीक है, और इसको रिजल्ट मिलता है जिससे को अपने वेबसाइट को मतलब हमारे साइट को देख पाता है, ठीक है। ये यूज़र है, ठीक है। अभी मैंने यहाँ एक छोटा सा बहुत ही मेन पॉइंट बोला हुआ है, पता नहीं आप लोगों ने ध्यान दिया नहीं, कि ये सर्वर से कोड भेज दिया जाता है यूज़र के पास और यूज़र के पास जाकर वो एग्जीक्यूट होता है, ठीक है। एक होता है जिसको जैसे हम लोग जैसे कि पीएचपी की बात करें और और भी बहुत सारे लैंग्वेज है, पाइथन वगैरह, तो वो सब क्या होता है, अगर हम लोग बात करें तो वो सर्वर साइड में क्या होता है कि वो सर्वर साइड में ही उसका कोड एग्जीक्यूट होता है और उससे जो रिजल्ट जनरेट होता है वो रिजल्ट सेंड किया जाता है यूज़र के पास। लेकिन यहाँ क्या हो रहा है कि कोड ही सेंड कर दिया जा रहा है, जो H T M L, C S S, JavaScript का है उसको सेंड कर दिया जा रहा है यूज़र के पास और यूज़र के पास जाकर वो एग्जीक्यूट हो रहा है लाइन बाय लाइन, ठीक है। सो इस तरीके से आपका JavaScript पूरा वर्क करता है, ठीक है। अब JavaScript का चूँकि एक लैंग्वेज है तो लैंग्वेज लिखने के लिए हम लोग कुछ तो यूज़ करेंगे ना, तो हम लोग यूज़ करेंगे नोटपैड, या फिर आप यूज़ कर सकते हैं नोटपैड प्लस प्लस, या फिर कोई भी टेक्स्ट एडिटर आप यूज़ कर सकते हैं। आजकल लोग क्या करते हैं कि बहुत सारे अच्छे अच्छे टेक्स्ट एडिटर हैं हमारे पास programming language के लिए स्पेशली डिज़ाइन किए हुए, जैसे कि P H P Storm use करते हैं, नेट बीन्स में भी आप इसका कोड लिख सकते हैं, और भी बहुत सारे ई क्लिप्स में भी आई थिंक इसका कोड लिख सकते हैं आप, और वेब स्टॉर्म है, और और भी बहुत सारे हैं, सबलाइम टेक्स्ट में भी में भी लिखा जाता है। बहुत सारे ऐसे एडिटर आपको मिल जाएंगे, इसमें आप JavaScript का कोड लिख सकते हैं, HTML का कोड लिख सकते हैं, CSS का कोड लिख सकते हैं। बट इस ट्यूटोरियल में हम लोग कोशिश करेंगे कि हम लोग नोटपैड प्लस प्लस में बने रहें, ठीक है। ड्रीम वेवर में भी इसको लिखा जाता है। ओके, सो हम लोग यहाँ नोटपैड प्लस प्लस का यूज़ करेंगे। अगर आपके पास नोटपैड प्लस प्लस नहीं है तो उसको डाउनलोड कर लीजिएगा और इंस्टॉल कर लीजिएगा, ठीक है। ओके, सो इंट्रोडक्शन के लिए आई थिंक इतना काफ़ी है। और अगर आपको और डिटेल में जानना है JavaScript के बारे में तो जैसा कि मैंने कहा कि आप गूगल के पास जा सकते हैं। थियोरेटिकल चीज़ों से हम लोग थोड़ा सा दूर रहते हैं। मैं चाहता हूँ जल्दी से हम लोग प्रैक्टिकल में आ जाए। Okay, so thanks for watching this video.